Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूं कटहल ग्रेवी की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। सिंपल और इजी तरीके से हम बनाने वाले हैं। ये मटन और चिकन को भी फेल कर देने वाली रेसिपी है। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स मैंने लिए हैं आधा किलो के बराबर ये कटहल है, मोटे टुकड़े में कटा हुआ। आप चाहे तो पहले से ही जो इसके बीज होते हैं उसे रिमूव कर सकते हैं, उसका ऊपर का स्किन। तो मैं इसी तरह से बॉईल करूँगी और इससे एटलीस्ट थोड़ा सा हल्दी डालना है और साथ में एक ग्लास के बराबर पानी ऐड करके कुकर में एक सीटी आने तक हम इसे पका लेंगे। ओवर कुक नहीं करेंगे, ज़्यादा पकने से इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो एक सीटी लगने पर मैंने इसे तुरंत निकाल लिया था। इस तरह से ये पक चुका है, ऑलमोस्ट ये 70 टू 80 परसेंट डन हो जाता है। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने डाला है वन टेबल स्पून के बराबर ऑयल, एक नॉन स्टिक जो तवा होता है उसमें, और इसे हम सेक लेंगे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। तो इस तरह से तवे में अगर आप सेकोगे और इसके बाद हम ग्रेवी में डालते हैं तो उसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस तरह से सारा कुछ मैं डाल के अच्छे से बोथ साइड से अच्छे से पका लेंगे। तो इसे अच्छे से पलटते हुए मैंने पका लिया है और आप देख सकते हो इसका कलर भी चेंज हो चुका है। और इस तरह से अब हम इसे साइड में रख देंगे। इसका तैयार करने वाले हैं हम ग्रेवी। तो फ्रेंड्स कटहल की रेसिपी में ज़्यादा ऑयल लगता है तभी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और इसमें मैंने डाला है पैन में अराउंड थ्री टेबलस्पून के बराबर ऑयल, कुछ सूखे मसाले ऐड किए हैं, वन टीस्पून जीरा और कुछ लौंग, दालचीनी और साथ में ब्लैक पेपर और एक तेज पत्ता ऐड किया है। इसे थर्टी सेकेंड्स कुक कर लेते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी एक इंच का टुकड़ा अदरक का जिसे चॉप कर लिया है, छः से सात लहसुन ऐड करना है। इसे थर्टी सेकेंड्स भून लेने के बाद मैं इसमें डालूंगी दो बड़े साइज़ का प्याज ऐड करना है बारीक कटा हुआ, और इसे हम भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो प्याज का कलर चेंज हो चुका है गोल्डन ब्राउन। अब मैं इसमें डालूंगी एक बोल के बराबर टमाटो प्यूरे, साथ में कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है हाफ टेबल स्पून के बराबर रेड चिली पाउडर यानी मिर्ची पाउडर, अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर और साथ में वन टेबल स्पून के बराबर इसमें कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर ऐड किया है। मिर्ची अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो इसमें ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, कम है तो कम भी ऐड कर सकते हो, उस हिसाब से आपको एडजस्ट करना है। थोड़ा सा हाफ बोल के बराबर मैंने पानी ऐड किया है और इसको मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें मैं ऐड करूँगी वन टीस्पून के बराबर नमक और इसे मिक्स करके हम इसे ढक देंगे। तो मैंने कवर कर दिया है। इसे four to five minutes medium flame पर हम कुक कर लेंगे अच्छे से ऑयल सेपरेट होने तक। तो आप देख सकते हो ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी जो बॉईल किया हुआ और साथ में फ्राई किया हुआ हमारे जो कटहल है उसे ऐड कर लेते हैं।
तो कटहल को डालने के बाद अच्छे से इसे कोट कर लेना है मसाले के साथ और मैं इसमें डालने वाली हूँ एक कटोरी के बराबर पानी, यानी एक बोल के बराबर पानी सफिशिएंट है इसको कुक होने के लिए। और इसे हम ढककर पकाएँगे। फाइव टू सेवन मिनट्स लगेंगे इसे अच्छे से कुक होने में, अच्छे से मसाला भी अब्जॉर्ब कर लेगा। तो ढककर हम पकने देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर और बीच बीच में हम इसे पलटते भी जाएँगे ताकि ये जले नहीं और मसाले भी अच्छे से इसमें अब्जॉर्ब हो जाएँगे। तो आफ्टर सेवन मिनट्स बाद आप देख सकते हो इसका कलर टोटली चेंज है, अच्छे से ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। मैं इसमें डालूँगी सम ग्रीन चिलीज़, हरी मिर्च को इस तरह से मैंने टुकड़े में काट लिया है, तीन से चार आपको लेना है। अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून के बराबर गरम मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी और आपको जिस हिसाब से करी रखना है उस हिसाब से भी आप पानी एडजस्ट कर सकते हो। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। तो मैं इसे सेमी थिक बनाने वाली हूँ क्योंकि ये भी एब्जॉर्ब कर लेता है ग्रेवी को, तो ये थोड़ा सा थिक ही ग्रेवी रहेगा, मसाले से कोटेड रहेगा बिल्कुल कटहल। आप जैसे करी चाहते हो तो पानी उस हिसाब से ज़्यादा डाल सकते हो। तो मैं इसमें डालूँगी दो कटोरी के बराबर पानी और इसे स्लो फ्लेम पर हम कुक होने देंगे। Medium to slow flame at least fifteen minutes हम कुक होने देंगे तो ये प्रॉपरली अच्छे से बन जाता है। स्लो कुकिंग करने से ही इसका टेस्ट बढ़ता है। तो मैंने इसे दो कटोरी डाल के पानी और इसे ढककर रख देना है। 15 मिनट्स कुक होने के बाद ये अच्छे से पक चुका है। इसमें धनिया पत्ता ऐड कर लेते हैं और बीच-बीच में मैंने चला भी लिया था ताकि हमारे मसाले जले नहीं। और इसमें धनिया पत्ता डालिए, मिक्स कीजिए और फ्लेम को ऑफ करके सर्व कीजिए विथ रोटी, राइस के साथ, पराठे के साथ। ये सभी से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से आज मैंने बताया है आपको कटहल की सब्जी और इस तरह से बनाइएगा, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। थोड़ा सा भी तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata and bye bye and enjoy my all recipes.